गाइज कभी भी age रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने सोल्व करने की कुछ टिप्स देता हूं आपको मैं। age रिलेटेड क्वेश्चन में ध्यान रखना, पहला पॉइंट, हमेशा प्रेजेंट एज को अज्यूम किया जाता है, कभी पास्ट फ्यूचर की एज को अज्यूम नहीं करते हैं, ठीक है। उसके बाद में अगर आपको किसी की एज निकालनी है फ्यूचर के अंदर, तो सिंपल बात है, मुझे उसकी एज नहीं मालूम, लेकिन इतना जरूर पता है आज वो जितने का भी है फ्यूचर में उतने साल बाद उतना ही प्लस कर दोगे, तो प्लस करना होता है, और पास्ट की एज के लिए आपको उतना ही सब्ट्रैक्ट करना होता है, लेकिन अज्यूम क्या करो हमेशा प्रेजेंट एज। कुछ फ्यूचर की एज बताने वाले वर्ड होते हैं जिससे आपको आइडिया लगे कि हाँ फ्यूचर एज के बारे में बात कर रहे हैं। Will shall, future tense का अगर सेंटेंस हो तो फ्यूचर की एज बता रहा है। हेंस वर्ड यूज हो रहा हो, 5 ईयर हेंस, तो 5 साल बाद की बात कर रहा है। 3 ईयर लेटर बाद की बात कर रहा है। 3 ईयर फ्रॉम नाउ, आज से 3 साल बाद, ये भी फ्यूचर की बात कर रहा है। तो पास्ट के लिए कौन कौन से वर्ड यूज होंगे? वॉज वर, ये हेल्पिंग वर्ब के थ्रू हम पहचान लेंगे पास्ट की बात कर रहा है। अगो, 3 ईयर अगो पुरानी बात कर रहा है, या बिफोर, 5 ईयर बिफोर। तो ये हमें ध्यान रखना है एज के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं।